Hello dear students, outcomes of democracy का ये थर्ड ट्यूटोरियल पार्ट है जिसमें हम इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट को स्टडी करेंगे, वो भी in the context of democracy vis-a-vis other governments. तो ये डेमोक्रेसी में इकोनॉमिक ग्रोथ कैसे होता है और क्या आशा कर सकते हैं हम इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट को लेके। पिछले ट्यूटोरियल पार्ट में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि गुड गवर्नमेंट की हम एक्सपेक्टेशंस कर सकते हैं डेमोक्रेसी से, और गुड गवर्नमेंट कैसी होती है कि वो अकाउंटेबल होगी और साथ ही साथ जो पीपल हैं यानी सिटीजन्स उनके प्रति रिस्पॉन्सिव भी होगी, यानी जवाबदेह होगी और उत्तरदायी सरकार होगी और ट्रांसपेरेंट भी होगी। मीन्स कि जो प्रोसीजर्स अडॉप्ट होते हैं डिसीजन लेने में उनमें पारदर्शिता होगी and people will be able to see how the decisions are taken. और पब्लिक पार्टिसिपेशन तो हम ऑलरेडी कई बार बता चुके हैं कि डेमोक्रेसी की स्प्लिट होती है to include people in the decision making process so that decisions are acceptable to the most of the people. और हमने देखा था कि वास्तव में एक्चुअली जो आउटकम्स होते हैं डेमोक्रेसी के, अकाउंटेबिलिटी और रिस्पॉन्सिवनेस और ट्रांसपेरेंसी को लेके, तो वो मिक्स्ड रिकॉर्ड है, कहीं पे ठीक है, कहीं पे बहुत ख़राब है। तो आइए देखते हैं टेक्स्ट मैटर में क्या दिया गया है। If democracies are expected to produce good governments, यानी डेमोक्रेसी से अगर हमें उम्मीद है कि एक अच्छी सरकार हमको मिलेगी क्योंकि it is elected by people, then is it not fair to expect, तो क्या हम ये आशा नहीं कर सकते कि they would also produce development, कि वो डेवलपमेंट भी अच्छा ही करेंगे, क्योंकि अच्छी गवर्नमेंट है तो डेवलपमेंट भी अच्छा, वर्क भी अच्छा होगा। और क्वेश्चन मार्क लगा है कि क्या हम ये आशा नहीं कर सकते, क्या is there any relation between good government and development, ये क्वेश्चन है। तो देखते हैं। एविडेंस शोज, मतलब जो कुछ भी हमें देखने को मिलता है, वी विटनेस, दैट इज कि जो भी सबूत हमारे पास हैं डेमोक्रेसी के वर्किंग और गवर्नमेंट के तौर तरीकों को देखते हुए और वहाँ के रिकॉर्ड को देखते हुए कि in practice many democracies did not fulfil this expectation, यानी हम एक अच्छे डेवलपमेंट की उम्मीद गवर्नमेंट से कर सकते हैं, लेकिन डेमोक्रेसीज़ का अगर हम रिकॉर्ड देखें तो बहुत सी डेमोक्रेसीज़, डेमोक्रेसीज़ का मतलब बहुत सी कंट्रीज़ जहाँ पे डेमोक्रेसी है वो इस आशा पर खरे नहीं उतरे हैं। If you consider all democracies, अगर आप सारी डेमोक्रेसीज पर नज़र डालें एंड ऑल डिक्टेटरशिप, और दूसरी तरफ हम सारी डिक्टेटरशिप्स पे नज़र डालें, मतलब जहाँ पे तानाशाह रूल करते हैं, जिसमें हम कई बार एग्जांपल्स दे चुके हैं कि जैसे वियतनाम ले सकते हैं, चाइना ले सकते हैं और नॉर्थ कोरिया को भी ले सकते हैं, जहाँ पे नॉन डेमोक्रेटिक रिजीम्स हैं। For the 50 years between 1950 2000, तो 1950 से लेकर 2000 के बीच का हम आंकड़ा देखेंगे, डेटा देखेंगे कि जहाँ जहाँ डेमोक्रेसीज है वहाँ पर और जहाँ पर डिक्टेटरशिप्स हैं, मतलब तानाशाह रूल करते हैं, कहने का मतलब जहाँ पे डेमोक्रेसी नहीं है, हम मान लेते हैं नॉन डेमोक्रेटिक रिजीम्स को हम डिक्टेटरशिप मान लेते हैं, तो डेवलपमेंट का क्या स्टेटस है दोनों में वो हम देखेंगे। Dictatorships have slightly higher rate of economic growth, तो हम देखते हैं कि डिक्टेटरशिप्स जहाँ पर हैं वहाँ पर डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ के कंपैरिजन में इकोनॉमिक ग्रोथ स्लाइटली कुछ ज़्यादा होता है। The inability of democracy to achieve higher economic development, तो इसका मतलब यह है कि जहाँ जहाँ डेमोक्रेसीज है वहाँ पर Dictatorships जहाँ पर तानाशाह रूल करते हैं, जहाँ पर लोगों के द्वारा चुनी हुई सरकार नहीं होती, जबकि Democracy लोगों की पसंदीदा सरकार होती है, पसंदीदा शासन व्यवस्था है, तो वहाँ पर इकोनॉमिक ग्रोथ स्लाइटली कम है, यानी they are not able to achieve higher economic development. ये चिंता का विषय है, यानी Democracy में ये कमी हम देखते हैं। But this alone can not be reason to reject Democracy. तो क्या हम इस आधार पर Democracy को रिजेक्ट कर दें कि भाई डिक्टेटरशिप ही सही है, क्योंकि भाई डेवलपमेंट होगा तो लोगों के हालात अच्छे होंगे वहाँ पे, they will have good economic conditions of the people there in those countries. तो क्या हम Democracy को छोड़ दें, Democracy को रिजेक्ट कर दें सिर्फ इतनी सी बात को लेके? As you have already studied in economics, आपने इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा economic development depends on several factors, कि economic development मीन्स कि किसी देश का जो विकास होता है वो कई फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, कई कारकों पे डिपेंड करता है, कई चीज़ों पे डिपेंड करता है। यानी वहाँ की पॉपुलेशन साइज़ कैसी है, ग्लोबल सिचुएशन कैसी है, मतलब कि क्या कहीं ग्लोबल सिचुएशन में मंदी तो नहीं है। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि हम तेल का इंपोर्ट बहुत ज़्यादा करते हैं, अब अगर इंटरनेशनल प्राइसेस बढ़ेंगी तो निश्चित है कि इंडिया की इकोनॉमिक सिचुएशन पे उसका असर पड़ेगा। We will have to spend more money to import oil, तो ग्लोबल सिचुएशन का असर पड़ता है। और कॉपरेशन फ्रॉम अदर कंट्रीज़, और देशों से हमें कैसा सहयोग मिलता है, मतलब हमारे ट्रेड रिलेशंस कैसे हैं उनके साथ, और इकोनॉमिक प्रायोरिटीज़ क्या अडॉप्टेड बाय द कंट्री, तो उस देश के सरकार के द्वारा उसकी इकोनॉमिक प्रायोरिटीज़ क्या हैं। जैसे मान लीजिए हम Democracy में रहते हैं तो हमें ये देखना पड़ता है कि हम उस तरह की इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को अडॉप्ट नहीं कर सकते जैसे वेस्टर्न कंट्रीज़ में है। हम बहुत ज़्यादा ओपन इकोनॉमी नहीं कर सकते, हमें अपने डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स को भी बचाना है, हमारे यहाँ जो पुअर हैं, हमारे यहाँ किसान हैं, उनको भी हमें सेव करके चलना है। तो ये भी एक मैटर है कि हमारी इकोनॉमिक प्रायोरिटीज़ क्या है, कितना प्राइवेटाइजेशन करना है, कितनी सब्सिडी देनी है, etcetera. However the differences in the rates of economic development, लेकिन फिर भी अगर हम देखें कि economic development को लेकर जो डिफरेंस है dictatorships और डेमोक्रेटिक रिजीम्स में, between less developed countries with dictatorships, तो जो लेस डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, जैसे हम इंडिया को भी ले सकते हैं, हालांकि इंडिया डेवलपिंग कंट्री है, और जहाँ dictatorships हैं, अगर उनके बीच में हम कंपैरिजन करें, यहाँ पे comparison generally less developed countries इसलिए लिखा गया क्योंकि भाई अमेरिकन Democracy है, यूरोप में कई कंट्रीज़ में Democracy है, वो काफ़ी एडवांस्ड हैं। तो हम जैसे इंडिया जैसे कंट्रीज़ की Democracy को लेके और जो dictatorships हैं उनके बीच में तुलना करते हैं तो वो अंतर काफ़ी ज़्यादा नहीं है। ये आगे हम टेबल में स्टडी करेंगे। Overall we can not say that democracy is a guarantee of economic development, लेकिन फिर भी हम ये नहीं कह सकते, ये क्लेम नहीं कर सकते कि अगर Democracy है तो ये गारंटी है economic development होगा ही होगा। This point should be noted. Democracy does not mean economic development. Democracy, हाँ ये जरूर है कि Democracy का मतलब ये होता है कि आपकी चुनी हुई सरकार होगी, आपको फ्रीडम मिलेगी, आपके राइट्स होंगे, but we can expect democracy not to lag behind dictatorships in this respect. तो मान लीजिए कि भाई Democracy है तो economic development की गारंटी नहीं है, फिर भी हम Democracy को पसंद करते हैं, लेकिन हम इससे उम्मीद तो कर सकते हैं कि भाई कोशिश करेंगे कि Democracy में ऐसा हो कि they should not lag behind dictatorships in this respect. Economic development को लेकर जहाँ पे तानाशाह रूल किया करते हैं, यानी वन मैन या वन पार्टी रूल है, उनकी तुलना में Democracy को पीछे रह नहीं रहना चाहिए, अभी कोई भी इकोनॉमिक पॉलिसी हम अडॉप्ट करते हैं, मान लीजिए गैस सब्सिडी अगर हम ख़त्म करना शुरू करें, देखिए कितना हो हल्ला होगा, कितना एजिटेशन होगा। अभी एक रेलवे फेयर अगर आप दो रुपये बढ़ाते हो तो कितना ज़्यादा एजिटेशन शुरू हो जाता है, अपोजिशन चिल्लाना शुरू कर देता है, पार्लियामेंट में हंगामा शुरू हो जाता है। लेकिन जहाँ dictatorships हैं वहाँ पर, वहाँ तो ज़बरदस्ती शासन किया जाता है ना, ज़बरदस्ती पॉलिसीज ला दी जाती हैं, वहाँ ये हो सकता है, यहाँ नहीं हो सकता Democracy में। When we find such significant differences in the rates of economic growth between countries under dictatorship and democracy, जब हमें ये रेट ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ में डिफरेंस देखने को मिलता है डिक्टेटरशिप और Democracy में, it is better to prefer democracy as it has several other positive outcomes. It is better to prefer democracy, लेकिन फिर भी हमें Democracy को प्रीफर करना चाहिए क्योंकि इसके और बहुत से पॉजिटिव आउटकम्स हैं जो डिक्टेटरशिप में देखने को नहीं मिलते। यहाँ देखिए कार्टून है, A cartoon on this page and next three pages tell us about the disparities. Disparities का मतलब डिफरेंसेस और इनइक्वलिटीज, असमानता जिसे हम कहते हैं, अंतर जिसे कहते हैं, विषमता हिंदी में कहते हैं, जो इतना अंतर पाया जाता है between rich and the poor. Rich and the poor के बीच में जो डिफरेंस है, should the gains of economic growth be evenly distributed? क्या आपको लगता है कि जो भी किसी देश में जो इकोनॉमिक ग्रोथ होती है, आर्थिक विकास होता है, इनकम होती है कंट्री की, क्या उसे बराबर बांटा जा सकता है या बांटा जाना चाहिए? How can the poor get a voice for a better share in the nation? किसी नेशन की तरक्की में जो गरीब हैं उन्हें उनका हिस्सा कैसे मिलेगा? What can the poor country do? और जो गरीब देश हैं वो क्या कर सकते हैं to receive a greater share in the world's wealth? और दुनिया में जो भी धनी धनी देश हैं, मतलब अगर हम ये मान लेते हैं कि सौ रुपये की इनकम पूरी दुनिया में होती है, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बहुत ही कुछ ही कंट्रीज़ हैं जो इतनी एडवांस्ड हैं कि इसका ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा वो ले लेंगी और बाकी हिस्सा अदर कंट्रीज़ को मिलेगा, जो आगे चल के हम एक कार्टून में देखेंगे भी, जो अगले पार्ट में हम पढ़ेंगे। तो हाँ, जो रिच हैं और जो पुअर है उनके बीच में खाई ज़रूर है और ये काफ़ी नेचुरल भी हो जाता है, लेकिन फिर भी democracies में ये माना जाता है कि जो पुअर है उनकी सरकार होती है, उनकी उसे सुनना चाहिए, उनके लिए काम करना चाहिए, पॉवर्टी एलिवेशन के लिए कोशिशें करनी चाहिए, गरीबी हटाने की कोशिश करनी चाहिए और उनकी इकोनॉमिक ग्रोथ के बारे में सोचना चाहिए जिससे कि ये डिफरेंस कम हो सके। अब देखिए यहाँ पे एक बहुत ही ज़बरदस्त कार्टून दिया गया है कि जो रिच हैं, ये देखिए लिखा है the rich get buff. Buff का मतलब यही जो हेल्थ और स्ट्रांग और स्ट्रेंथ है ये शरीर की, मसल पावर जो आप देख रहे हैं ये है बफ। तो जो रिच होते हैं उन्हें मिलता है बफ और ये हैप्पी है, पावर है इनके पास, मनी पावर भी है और मसल पावर भी है। जैसे हम नीचे जाते हैं तो मिडिल सेक्शन आ जाता है। मिडिल सेक्शन देखिए कितना कमज़ोर है और जब नीचे चलते हैं हम तो देखते हैं कि जो पुअर हैं उनकी तो और हालत ख़राब है, कुपोषण के शिकार हैं, मसल तो है ही नहीं इनके। तो ये है 2000-2006 के बीच में economic growth and income distribution. तो ये है income distribution, most of the part is taken by the rich, फिर थोड़ा बहुत मिडिल और पुअर को तो ना के बराबर। तो ये हम मान सकते हैं किसी भी देश की पॉपुलेशन है, क्योंकि ये तो अमेरिका का यहाँ पे ये जो कैप बनी हुई है तो अमेरिकन कॉन्टेक्स्ट में ये बनाया गया होगा। तो अगर हम पूरी पॉपुलेशन ले लें, उस पॉपुलेशन को एक बॉडी के रूप में हम पेश करें तो इस प्रकार से बॉडी बनेगी, मतलब डिसबैलेंस्ड। इस तरह की जो पॉपुलेशन है, इस तरह की बॉडी ठीक से मूव नहीं कर सकती।
इसके बाद यहाँ पे जो दिया गया उसे भी हम स्टडी कर लेते हैं। Economic outcomes of democracy. Arguments about democracy tend to be very passionate. Passionate मतलब होता है कि जब भी Democracy के बारे में बातचीत चलती है तो लोग they love democracy, they are so strongly associated with democracy. मतलब Democracy के साथ लोगों की फीलिंग जुड़ी होती है, क्योंकि इसके मॉरल बेसिस भी होते हैं, ज़बरदस्ती बनाई गई सरकार नहीं होती है, वैलिड गवर्नमेंट होती है, मोस्ट वैलिड गवर्नमेंट होती है, बहुत ही नेचुरल फॉर्मेशन होता है गवर्नमेंट का कि लोगों के लिए लोगों के द्वारा सरकार बनाई जाती है। This is how it should be, और ऐसा होना भी चाहिए क्योंकि for democracy appeals to some of our deep values, क्योंकि Democracy हमारी जो डीप वैल्यूज़ हैं, जो हमारे मूल्य हैं, जो हमारे जीवन को कीमती बनाते हैं, जो हमारी सोसाइटी को वैल्यू प्रदान करते हैं, दे मेक इट प्रेशस, उनको एड्रेस करती है Democracy. जैसे व्यक्ति को फ्रीडम मिलनी चाहिए, उसे सेफ्टी मिलनी चाहिए, उसे जीने का अधिकार मिलना चाहिए, बराबर की अपॉर्चुनिटीज़ मिलनी चाहिए। मतलब एक व्यक्ति के जीवन के लिए क्या-क्या ज़रूरी है वो सब राइट्स आपको Democracy में मिल जाते हैं। These debates can not be resolve in a simple manner. तो अगर हम डिबेट करें यहाँ पे तो उन्हें सिंपल मैनर से रिजॉल्व नहीं किया जा सकता, हल नहीं किया जा सकता। मीन्स कि जहाँ पर फीलिंग्स अटैच्ड हों, लोगों की वैल्यूज़ जुड़ी हुई हों, उस पर डिबेट आप कैसे करोगे? जहाँ पे हमारा कोई लगाव होता है वहाँ पे डिबेट कहाँ चल पाएगी? वहाँ पे प्रूडेंशियल रीजंस वर्क नहीं करेंगे। But some debates about democracy can and should be resolve by referring to some facts and figures. लेकिन कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स को लेकर हम कुछ तो डिबेट कर ही सकते हैं। The debate about the economic outcomes of democracy is one such debate. तो इकोनॉमिक आउटकम्स यानी किसी भी देश की सरकार अगर डेमोक्रेटिक है तो वहाँ की आर्थिक स्थिति किस तरह से नज़र आती है, उस पर हम डिबेट कर सकते हैं। At least these are the prudential reasons. Over the years many students of democracy have gathered careful evidence to see what the relationship of democracy with economic growth and economic inequalities is. तो ये यहाँ पे दिया गया है और ये डेटाज इकट्ठा किए गए हैं कि Democracy और इकोनॉमिक ग्रोथ के बीच में और Democracy में जो इकोनॉमिक इनइक्वलिटीज़ होती हैं, असमानताएं होती हैं गरीब और अमीर के बीच में, उनसे रिलेटेड डेटा इकट्ठा किया गया। The tables and the cartoon here present some of the evidences. तो कार्टून बाद में देखेंगे, पहले टेबल देखते हैं। Table one shows that on an average dictatorial regimes have had a slightly better record of economic growth. तो इकोनॉमिक ग्रोथ को लेकर डिक्टेटोरियल रिजीम्स जहाँ पे हैं वो बेटर हैं। But when we compare their record only in poor countries, लेकिन जब पुअर कंट्रीज में हम इनके रिकॉर्ड को देखते हैं डिफरेंस कम है। तो ये टेबल वन देखते हैं। तो देखिए दुनिया में जितनी भी democracies अगर उन्हें इकट्ठा ले लिया जाए तो ग्रोथ रेट 3.95 है, जबकि डिक्टेटोरियल रिजीम्स में 4.42 है। तो अंतर है। लेकिन हम पुअर कंट्रीज़ को देखें जहाँ पर dictatorships हैं, जैसे क्यूबा ले लें, वियतनाम ले लें जहाँ पे वन पार्टी शासन है, या नॉर्थ कोरिया ले लें, तो देखिए जो डिक्टेटरशिप है वहाँ पे 4.34 है, और जो पुअर कंट्रीज़ हैं Democracy जहाँ पर है, जैसे इंडिया को हम ले सकते हैं, श्रीलंका को ले सकते हैं, पाकिस्तान को ले सकते हैं, बांग्लादेश को ले सकते हैं, नेपाल को ले सकते हैं, 4.28। तो बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। वही चीज़ आपको वहाँ पे बताई गई थी।
Table two shows that within democracy there can be very high degree of inequalities. अगर हम सिर्फ democracies की democracies से ही तुलना करें, असमानता बहुत ज़्यादा है। In democratic countries like South Africa and Brazil, South Africa और ब्राज़ील जैसी डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ में top 20% people take away more than 60% of the national income. वो अभी हम देखेंगे वहाँ पे कि जो ऊपर के जो 20% लोग हैं वो इनकम का 60% ले जाते हैं, leaving less than 3% for the bottom 20%, और लास्ट के जो 20% पॉपुलेशन है उनको सिर्फ 3% मिलता है। Countries like Denmark and Hungary are much better. और इसी रूप में अगर इसी रेशियो हम देखें, इनइक्वलिटीज़ कम है डेनमार्क में या हंगरी में। आइए टेबल देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे कि मान लेते हैं 100 पीपल हैं और 100 रुपीज़ की इनकम हो रही है, तो साउथ अफ्रीका में टॉप 20% मतलब इस 100 में से 20 लोग लगभग इसमें से, यानी 100 में से सिक्सटी फोर पॉइंट अस्सी, चौंसठ रुपये अस्सी पैसे सिर्फ 20 लोगों के पास चला जाता है। और उसके बाद लास्ट के जो 100 में से 20 हैं, यानी बीच में कितने बचेंगे, बीच में बचेंगे 60%, 60 लोग। तो 20% के पास तो इतना हो गया, अब बचा कितना, अगर हम 100 में से इसको घटा दें 64.80 को, तो 10 में से दो गया 2, 9 में से 8 गया 1, 9 में से 4 गया 5, 9 में से 6 गया 3, तो पैंतीस रुपये बारह पैसे बचे। अब इस पैंतीस रुपये बारह पैसे में बॉटम 20% बचे हैं उनको 2.9 मिलता है, यानी दो रुपये नब्बे पैसे। तो अब इनको मिलता है दो रुपये नब्बे पैसे। तो अगर हम 35.12 में से 90 पैसे घटा दें, 2 में 0 गया 2, 11 में से 9 गया 2, 4, 3, चौंतीस रुपये बाईस पैसे। तो अब इनके पास इतना हो गया, इनके पास इतना हो गया, और जो 100 में से 60 लोग हैं इनको मिलेगा चौंतीस रुपये बाईस पैसे। अब देखिए 100 लोगों में से 20 लोगों को इतना ज़्यादा पैसा, 60 लोगों को चौंतीस रुपये बाईस पैसे, यानी लगभग आधे रुपये से ज़्यादा नहीं, 50 पैसे से कुछ ज़्यादा एक व्यक्ति के माथे पड़ा। और यहाँ पर एक व्यक्ति को लगभग 3 रुपये से भी ज़्यादा मिल रहा है अगर हम 64.80 को 20 से डिवाइड करें। और ये जो बचे हैं बेचारे 100 में से 20 लोग, इनको सिर्फ दो रुपये नब्बे पैसे। इसका मतलब क्या समझें आप, यानी लगभग 14 पैसे। अब आप सोचिए एक व्यक्ति के माथे यहाँ पे, यानी एक व्यक्ति को 14 पैसे मिल रहे हैं, यहाँ पे एक व्यक्ति को लगभग लगभग 50 पैसे मिल रहे हैं, और यहाँ पर एक व्यक्ति को लगभग 3 रुपीज़ मिल रहे हैं। और ऐसे लोगों की संख्या 20 है और आधा रुपया पाने वालों की संख्या 60 है और सिर्फ 14 पैसा पाने वालों की संख्या 20 है। तो अब आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये जो 20 हैं, यानी 20% जो सबसे ज़्यादा पैसा होल्ड करते हैं, वो टॉप 20% बाकी लोगों के लिए सिर्फ और सिर्फ पैंतीस रुपये बारह पैसा छोड़ते हैं, यानी एट्टी परसेंट जो जनता है वहाँ की वो इसी रुपये से काम चलाती है, इतने परसेंट से ही काम चलाती है। ब्राज़ील में देखिए इसी तरह से आप देख सकते हैं, यूएसए में, यूएसए में भी कोई बहुत अच्छे हालात नहीं है। यूनाइटेड किंगडम में भी देखिए, डेनमार्क में कुछ ठीक है, हंगरी में कुछ ठीक है। तो ये तो हो गया कि इनकम इनइक्वलिटी कितनी ज़्यादा है, और पुअरर कंट्रीज़ में तो और ज़्यादा होगी। ये कार्टून यहाँ दिया गया है, इस कार्टून में देखिए ये लड़का है जो ऊपर से गिरता है, यानी गरीब बच्चे, बेचारे बच्चे, हाउसिंग, हेल्थ केयर, हर जगह पैसा खर्च होता है, स्कूलिंग में पैसा खर्च होता है, और इन सबको झेलते झेलते समझ लीजिए कि भुखमरी तक के हालात आ जाते हैं, कुपोषण का शिकार हो जाता है, मल न्यूट्रिशन का शिकार हो जाता है, बच्चा गिर पड़ता है, चक्कर आना शुरू हो जाता है, चोट लग जाती है उसको। तो देखिए यहाँ पे एक धनी महिला पूछती है, माय गुडनेस, ए भगवान, लिटिल फेला, बेचारा छोटा, कितनी दूर से तुम गिरे हो। तो ये कहता है यू टेल मी, आप ही बताइए। कहने का मतलब ये है कि मेरी इस हालात का जिम्मेदार तो आप ही हो, you rich people, that is why I am not able to bear the cost of proper housing, health care, schooling and hunger. और यहाँ तक आप ही ने पहुँचाया है, तो कितनी दूर से मैं गिरा हूँ, कितनी दूर से गिरने का मतलब कितना ज़्यादा मैं बियर करता चला आ रहा हूँ बिकॉज ऑफ फाइनेंशियल प्रॉब्लम, क्योंकि कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ तो सब ज़्यादा ट्वेंटी परसेंट अब जो पीपल है, अगर हम, अगर हम साउथ अफ्रीका का उदाहरण लें, that is you people are responsible for my such condition. और how far did you fall down का अगर हम ये मतलब निकालें कितनी दूर तुम जाके गिरे हो, तो जितनी दूर गिरोगे उतनी चोट ज़्यादा लगेगी। जिसका मतलब हम ये लगा सकते हैं कि तुम कब से सहन करते चले आ रहे हो जो ये हालात तुम्हारे हो गए हैं, your condition becoming poorer and poorer. ये ट्यूटोरियल पार्ट यहीं खत्म होता है। And thank you, thank you for watching the video tutorial. See you in the next video with another video tutorial. Till then, goodbye, take care.